तो दोस्तों हमने अगली वीडियो में जाना था कि आप किस तरह से जो है आशा दावा प्रपत्र भर सकते हैं। तो उसमें हमने दैनिक कार्य के बारे में जाना था, ठीक है। अब हम जानेंगे मासिक कार्य और एक ऑप्शन और भी है हमारे साथ, देखिए अंतिम रूप दें, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए हम बात करते हैं मासिक कार्य की। चलिए मासिक कार्य पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए रूटीन एंड रिक्वेरिंग, ठीक है। तो देखिए एक नंबर पर यहाँ पर दिया गया है, वर्ष के प्रारंभ में सभी घरों की सूची बनाने एवं प्रत्येक माह उसको अद्यतन किए जाने हेतु। जैसा कि आपको पता होगा कि आप लोगों को जो है जब आ, मतलब साल शुरू होने जाता है तो उस समय आपको जो है सर्वे करने के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या प्रत्येक महीने के लिए आपको तीन सौ रुपया दिया जाता है, ठीक है। तो अगर आपने सर्वे कर लिया है, ठीक है, तो उसके लिए आप इसको टिक कर देंगे, इससे आपका जो है तीन सौ रुपया बनेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला, ग्राम स्वास्थ्य एवं सूचकांक पंजिका बनाने एवं सभी जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण करवाते हुए उसको अद्यतन करने हेतु, तो इसके लिए भी आपको तीन सौ रुपया दिया जाता है, तो आप इसको टिक कर देंगे। अगला देखिए, एनसी हेतु गर्भवती महिलाओं की सूची प्रत्येक माह अपडेट करने हेतु तीन सौ रुपये, इसके लिए भी अगर आप अपडेट किए हैं तो यहाँ पर आप इसको टिक कर देंगे, ठीक है। यानी कि मासिक कार्य में आपको मतलब पूरे महीना में जो भी काम आपको यहाँ पर दिया गया है अगर आप वो करते हैं तो उसमें आप क्या करेंगे, टिक कर देंगे, ठीक है। उससे आपका जितना भी पैसा होगा वो बन जाएगा, ठीक है। बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, देखिए आशा दिवस पर उपस्थिति, अगर आप आशा दिवस पर गए हैं तो उसके लिए आपको डेढ़ सौ रुपया दिया दिया जाएगा, ठीक है। नियमित टीकाकरण सत्र पर प्रति माह लाभार्थी का अद्यतन ड्यू लिस्ट बनाने के लिए, योग्य दंपतियों की सूची बनाने के लिए, उसके बाद और आरोग्य दिवस के लिए, ठीक है। तो बहुत सारा यहाँ पर जो है मासिक कार्य है, तो आपने जो जो भी किया है उसको आप क्या करेंगे, टिक कर देंगे, ठीक है। टिक करने के बाद यहाँ पे आप सुरक्षित करें पे क्लिक कर लेंगे। जैसे आप सुरक्षित करें पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका जो है ये सेव हो जाएगा। अब आपको क्लिक करना है अंतिम रूप दे, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखिए तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा अगला ऑप्शन है अंतिम रूप दे, इस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर आपको सिर्फ यही देखने को मिलेगा, देखिए यहाँ पर विचाराधीन। तो ये जो आपने मासिक कार्य और दैनिक कार्य आपने भरा है ये सारा जो है आप स्टेट के पास जाएगा और वहाँ पे जो है इस, इसके बारे में विचार होगा, उसके बाद ही जो है आपका पेमेंट रेडी होगा, उसके बाद ही आपके अकाउंट में जो है रुपया आएगा, ठीक है। तो ये मतलब वेबसाइट में लोड हो चुका है, आपने जो है वेबसाइट में इसको डाल दिया है, ठीक है। तो बस यही काम है इस एप्लीकेशन में और इसमें जो है कुछ ज़्यादा नहीं करना है। इसी तरह से आपको सारा काम करना है, जो भी काम करते हो आप वो सारा आपको यहाँ पर ऐड कर देना है, ठीक है।